हो गई है पीर पर्वत सी, अब पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, कोशिश है कि यह सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में ना सही तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग, ये आग जलनी चाहिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जिला परिषद nagpur द्वारा 26 करोड़ रुपए का पशु वितरण किया गया था। एक स्कीम आया था जिसमें पशु, गाय और बकरियां वितरण किया गया था। उसमें जिला परिषद द्वारा ऐसे लोगों को वितरण किया गया जिसको ज़रूरत नहीं थी। इस मुद्दे को हमने उठाया। जो पहले से अमीर थे उनको वितरण किया गया, जो गरीब थे उनको वितरण नहीं किया गया। उसके बाद भी हमने इस मुद्दे को उठाया कि रामटेक विधानसभा क्षेत्र का आदिवासी वो क्षेत्र जहां पे कोई पत्रकार जल्दी नहीं जाता, कोई news वाले नहीं जाते, वहां हम गए। वहां जाने के बाद लोगों ने ये तक स्टेटमेंट दिया कि जीवन में पहली बार हमने अपने गांव में किसी news वाले को देखा है। अपने आप में एक बड़ी बात होती है कि हम आदिवासी के उस क्षेत्र में पहुंचे कि जहां पे लोग इस तरीके के वक्तव्य हमारे सामने कर रहे थे। हमारा सौभाग्य कि ऐसे लोगों से हमें मिलने, मिलने का अवसर मिला।
बोल रहे?
मैं आज तक पत्रकार देखा च नहीं, इतनी उम्र हो गई मेरे को पचास साठ साल की।
अच्छा।
हाँ, पत्रकार देखे यहाँ ये पहले बार है आप आए।
अच्छा, आपने पहली बार देखा है पत्रकार को?
बस पहले बार। मैंने अगले को बोला कि पत्रकार को लेके आओ, हमारी समस्या मंडाएंगे।
अच्छा।
कोई लेके आए नहीं, सब अपने अपने सुरुचि।
उनकी समस्या जब हमने जाना तो उनकी समस्या ये थी कि जिला परिषद द्वारा जो बकरियां उन्हें मिली थी वो बकरियां बीमार थी, वो बकरियां मरने लगी थी और उनके मिलने के कारण जिनको स्कीम नहीं मिले थे और गांव में जिनको बकरियां थी उनको भी जिला परिषद से जो बकरियां आई थी उससे होने वाली बीमारी फैल गई और वो भी मरने लगी। और यानी कि जिसके पास बकरियां थी पहले से उनकी बकरियां भी मरने लगी थी। जिला परिषद nagpur की स्कीम के तहत जो जानवर वितरण किया गया था क्योंकि वो बीमार था, इसीलिए इस मुद्दे को सबसे पहले किसी ने उठाया है तो BCN NEWS ने उठाया है, हमने आपके सामने लाया है, निष्पक्ष तरीके से लाया है BCN ने। और इस पे पूर्व कैबिनेट मंत्री, ऊर्जा मंत्री महाराष्ट्र और विधायक चंद्रशेखर बावनकुले ने BCN से बातचीत की और क्या बातचीत की पहले आप वो सुनिए।
नाही, पशुसंवर्धन विभागाने सव्वीस कोटी रुपयाच्या गाई म्हशी, गाई आणि, अ, शेळ्या मेंढ्या या खरेदी केल्या होत्या. त्यामध्ये मोठ्या प्रमाणावर तक्रारी, अ, रामटेकचे आमदार ॲडव्होकेट आशिष जयस्वालनी केल्या आहेत. ॲडव्होकेट आशिष जयस्वालचं मत असं होतं की ज्या शेळ्या मेंढ्या, अ, नियमाप्रमाणे ज्या कॉन्ट्रॅक्टरकडनं निविदा प्रक्रियेमध्ये काही त्रुटी होत्या, निविदा प्रक्रिया योग्य केली नाही, त्या यादीमधलं सिलेक्शन करताना, अ, केवळ ज्या लोकांना, गरीब लोकांना गरज आहे त्यांना केलं नाही आणि खरेदीमध्ये मोठा भ्रष्टाचार झाला, असं निवेदन माननीय आशिष जयस्वाल साहेबांनी तेव्हाच्या कलेक्ट, तेव्हा कलेक्टर आणि सरकारला दिलं होतं.
मला वाटतं हा इन्क्वायरीचा भाग आहे, चौकशीचा भाग आहे. आणि सव्वीस कोटी रुपयाच्या जर आपण शेळ्या मेंढ्या आणि गाई म्हशी गाई त्या ठिकाणी खरेदी करतो आणि त्याचं जर फ्रुटफुल काहीच मिळत नाही, उलट अनेक ठिकाणी तर तक्रारी अशा होत्या रामटेकच्या पारशिवनीच्या आदिवासी भागामध्ये की बिमार बकऱ्या दिल्यामुळं गावातल्या संपूर्ण बकऱ्या मरण पावल्या, म्हणजे त्या ठिकाणी गेल्या. तर अशा परिस्थितीमध्ये सरकारचा पैसा लुटण्याकरता हा कार्यक्रम केला होता असं आशिष जयस्वाल यांनी सांगितलं होतं आणि म्हणून मला वाटतं काही दिवसाकरता ही योजना थांबली आहे.
हमें खुशी है इस बात की कि हम हमेशा गरीबों के लिए बोलते आए हैं, गरीबों की आवाज़ बनते आए हैं और शायद उसी का एक परिणाम है कि आज जिलाधिकारी के पास में विधायक आशिष जयस्वाल जी ने इसकी कंप्लेन किया है और आज हमें देखने को मिल रहा है कि इस पे आने वाले समय में कार्रवाई होगी। हमारी नज़र इस पे हमेशा बनी रहेगी, इस पे आखिर क्या कार्रवाई होती है। आखिर मामला 26 करोड़ रुपए के लगभग यह मामला है। आपको बता दूं कि फिलहाल महाराष्ट्र में आप सभी जानते हैं कि मंत्रियों और मंत्रिमंडल का जो विस्तार हुआ था, इससे पहले अभी तक जो सरकार थी वह बदल चुके हैं, क्योंकि जिला परिषद में जिनकी सरकार अभी है, जो सत्ता में बैठे हैं, अब उनकी सरकार महाराष्ट्र में नहीं है। और इस पे हम यानी कि बीसीएन इस चीज़ की मांग करते हैं कि इस विषय पे गरीबों के साथ जो अन्याय किया गया है, उनका शोषण किया गया है, उस पे जांच होनी चाहिए, निष्पक्ष फैसला होना चाहिए और जो गरीब जिनका हनन किया गया है, जिनका अधिकारों का हनन किया गया है जिला परिषद की इस स्कीम से, उसके विरुद्ध हम हमेशा इस चीज़ को, बात को उठाते रहेंगे और हम हमेशा चाहेंगे कि उनके साथ न्याय होना चाहिए। आप देखते रहें आज की खास बात मेरे यानी अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे।